Hello guys, welcome to your YouTube channel pupil teacher. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि हमारे पास रहने वाले हैं रस और अलंकार। यहाँ से अक्सर आपके पास क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो आपका अलंकार वाला टॉपिक है ये भी आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहना और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही साथ अगर आपने पहले वाली वीडियोज़ नहीं देखी है तो मेरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाकर देखना, वहाँ पर आपको सारी की वीडियो मिल जाएगी जितनी भी हमने प्रीवियस वीडियो के बारे में बात किया है।
टॉपिक है वो है हमारे पास रस। रस से आपके पास बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो आपसे यहाँ से पूछा जाता है वो ऐसे पूछा जाता है जिसके श्रृंगार है जो ये आपका इसका स्थायी भाव क्या है, इस तरीके से आपका क्वेश्चन पूछते जाते हैं। या आपके पास कुछ लिख के दे देंगे तो बता लेंगे कि आखिर इसमें कौन सा रस है। ज़्यादातर आपसे स्थायी भाव से आपके क्वेश्चंस आते हैं। तो और ये भी पूछा जाता है कि जो रस का राजा है वो किसको कहा जाता है, तो श्रृंगार जो है उसे हमारा रस का राजा कहा जाता है। तो आप इसको मतलब इस चार्ट को लिख लेना अच्छे से, क्योंकि आपसे पूछा जाता है कि जो श्रृंगार रस है उसका स्थायी भाव क्या है, तो उसका स्थायी भाव क्या है हमारे पास रति। नेक्स्ट बात करें अगर आपसे पूछा जाए कभी भी आपसे वीर, जो वीर का रस है, जो वीर रस है हमारा, उसका जो स्थायी भाव है उसका क्या मतलब है, तो क्या है वो हमारे पास उत्साह। इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे कि शांत रस है, इसका जो स्थायी भाव है वो क्या है, निर्वेद। तो इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं कि आखिर इसका स्थायी भाव क्या है। आपके पास कोई भी रस का नाम दे दे कि उसका स्थायी भाव पूछते हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा आपके पास जो है आपके ये टॉप वाले हैं ना चार, इनसे ज़्यादातर पूछा जाता है। तो नेक्स्ट अगर बात करें तो यहाँ पे हमारे पास करुण, तो करुण का जो स्थायी भाव होता है वो होता है शोक। नेक्स्ट बात करें तो अद्भुत, अद्भुत का आखिर स्थायी भाव क्या होता है, आश्चर्य, क्योंकि नाम से पता चल रहा है। अगर आपसे पूछा है कि भयानक का स्थायी भाव क्या है, तो क्या है हमारा भय। अगर आपसे कल को पूछा जाए कि जो आपका रौद्र रस है उसका स्थायी भाव आखिर क्या है, तो वो आपका क्रोध होता है। और जो भक्ति का स्थायी भाव होता है वो होता है देवरति। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछते जाता है। या आपके पास कोई मतलब दे देंगे सेंटेंस उसमें होगा तो उसमें आपको देखना होगा कि उसमें किस तरीके की बात हो रही होगी। अगर देखो भयानक की बात करिए, कोई डर रहा है, तो उसमें आपको पता है कि वो भय है, भय स्थायी भाव है उसका, ठीक है। तो इस तरीके से पूछा जाता है अगर आपको कभी भी ऐसा पूछा जाए। पर ज़्यादातर आपसे ही पूछा जाता है कि जो आपका स्थायी भाव है वो क्या है आखिर रसों का। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो ये आठ के आठ आपके पास रस है, इनको आपने लिख लेना, इस चार्ट को आपने बिल्कुल याद कर लेना, क्योंकि यहाँ से एक क्वेश्चन तो आपका डेफिनेटली आता ही आता है। तो जो आपका रस वाला टॉपिक है ये आपका कंप्लीट हो गया है। बाकी इसके जैसे क्वेश्चन आते हैं वो आपको अभी एंड तक पता चल जाएंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें अपना टॉपिक जो हमारा बचता था वो है अलंकार। अलंकार से बहुत बार क्वेश्चन आते हैं और यहाँ से भी जैसे जैसे क्वेश्चन आते हैं सिर्फ वैसे वैसे बताऊंगा, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, क्योंकि डिटेल में जाने का हमारा कोई मतलब नहीं बनता, ना तो हमारे पास ज़्यादा टाइम है और ना ही हमने फालतू की बातें करनी है। हमने बातें करनी है जो आखिर आपसे पूछे जाते हैं, जो चीज़ इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करें जो अलंकार होते हैं वो क्या होते हैं, जो अलंकार होते हैं वो एक शब्द या वाक्य का क्या होता है, आभूषण होता है। जिस तरीके जो एक मनुष्य में जो आभूषण होते हैं ना वो उसकी सुंदरता को बढ़ाते हैं ना, उसी तरीके से जो अलंकार है वो हमारे शब्द की सौंदर्य को या कविता के सौंदर्य को बढ़ाते हैं। अगर आपसे कभी भी पूछा जाए कि किसी कविता के सौंदर्य को जो बढ़ाता है उसे क्या कहा जाता है, जिस तो हमारा अलंकार। अलंकार किसी भी कविता के सौंदर्य को क्या सुंदरता को बहुत अच्छे से निखारता है और बहुत अच्छा बनाता है। जो अलंकार है वो एक तरीके का क्या है, आभूषण है आपकी कविताओं के लिए, शब्दों के लिए। तो कभी भी आपसे पूछा जाए कि कविताओं का जो मतलब आभूषण है वो किसे कहा जाता है, तो वो आपका अलंकार को कहा जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो आपका यहाँ से यही बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ये बनता है कि आपके अलंकार के मुख्य कितने भेद हैं। तो आपके अलंकार के तीन भेद हैं, ये आपसे बहुत बार पूछा जाता है। यही क्वेश्चन सबसे ज़्यादा रिपीट होता है आपसे कि अलंकार के कितने भेद हैं। ज़्यादातर हिंदी ग्रामर में ना आपसे भेदों के बारे में पूछा जाता है, क्योंकि जो बच्चे होते हैं वो पढ़ने लग जाते हैं पता नहीं क्या क्या, भेदों को भूल जाते हैं और ऐसे सोच के जाते हैं कि यार भेद तो बहुत आसान है, पढ़ लिए रट लिए। पर भेद सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं आपके हर एक चीज़ों के, वो चाहे आपका संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण कुछ भी होए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो जो हमारा दूसरा यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो बनता है हमारा भेदों से। तो अलंकार के हमारे पास तीन भेद होते हैं, एक शब्द अलंकार, एक अर्थ अलंकार, एक उभय अलंकार। कल को आपसे यहाँ से और क्वेश्चन बन जाता है यहीं से कि आखिर आपके जो शब्द अलंकार है उसके कितने भेद हैं। तो जो शब्द अलंकार है उसके जो मुख्य भेद है वो हमारे पास छः होते हैं। इनके नाम नहीं पूछा जाता, सिर्फ पूछा जाता है कितने भेद हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें अर्थ अलंकार, इसके भी हमारे पास छः भेद होते हैं मुख्य। और अगर हम नेक्स्ट बात करें लास्ट जो हमारा उभय अलंकार, इसके दो प्रकार होते हैं और यहाँ से ज़्यादातर क्वेश्चन नहीं आते। शब्द अलंकार और अर्थ अलंकार आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर कल को आपसे ऐसा पूछा जाए कि अलंकार के मुख्य कितने भेद है तो आपके दो है। अगर आपसे पूछा जाए कि अलंकार के कुल कितने भेद है तो आपके तीन है। इसको बात को याद रखना। तो जो आपके शब्द अलंकार है और अर्थ अलंकार है, यहीं से क्वेश्चन आता है। और इनके जो ये है ना आपका अनुप्रास हो गया, यमक हो गया, श्लेष हो गया, उपमा, रूप, रूपक, ये कुछ ऐसे है जिसके रिगार्डिंग आपका बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं और हमेशा यहीं से ही क्वेश्चन आते हैं, इन्हीं भेदों के अंदर से ज़्यादातर क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो इनको हम थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं, आखिर किस तरीके से यहाँ से क्वेश्चन आते हैं और कैसे आपको पता चलेगा आखिर कौन सा आपका उपमा अलंकार है, कौन सा आपका यमक अलंकार है, कौन सा आपका रूपक अलंकार है। बात करते हैं मुख्य जो अलंकार से क्वेश्चन बनते हैं, तो इसको भी आप याद रख लेना। जो वाक्य की शोभा बढ़ाए उससे अलंकार कहते हैं, इसको आपने नोट डाउन कर लेना, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट बात करें तो अलंकार के कितने तीन भेद होते हैं, और अगर पूछा जाए कि प्रमुख या मुख्य कितने होते हैं तो आपके दो भेद होते हैं। सबसे पहले बात करें उपमा अलंकार, आखिर आपको पता कैसे चलेगा जो आपको वाक्य दिया हुआ है उसमें कौन सा अलंकार लगा है, उपमा लगा है, रूपक लगा है या यमक लगा है। तो इस तरीके से अगर आपको पता करना है तो सबसे पहले अगर हम बात करें उपमा अलंकार, तो इसमें क्या होगा, जब पंक्तियों में योजक चिन्ह आता है साथ, वो भी साथ में क्या होगा, सा सी से लिखा होगा। अगर कल को आपको कोई भी पंक्ति या कोई भी कविता आ जाए और उसमें आपके पास योजक चिन्ह लगा हो साथ में पंक्ति में, और योजक चिन्ह के साथ ही साथ आपका लिखा होगा या तो सा होगा या सी होगा या से होगा, तो समझ आना वो आपका उपमा अलंकार है। जैसे कि यहाँ पे देखो मुख चंद्रमा सा सुंदर है, तो देखो आपका योजक चिन्ह लगा है, योजक चिन्ह के बाद क्या लिखा हुआ है, सा। जब भी आपके पास योजक चिन्ह के बाद सा, सी, से, इसको याद रखना, वो आपका उपमा अलंकार है, ये आपकी उपमा अलंकार की पहचान है। तो एक अलंकार तो यहाँ पे आपका भी क्लियर हो गया। नेक्स्ट बात करें अगर हम आपका रूपक अलंकार, इसको किस तरीके से पहचानेंगे, तो इसका भी अपना ही मतलब एक पहचान है। तो इसमें क्या होगा, जब पंक्तियों में योजक चिन्ह आए और शब्द सा सी से ना आए, इसमें सिर्फ आपका योजक चिन्ह लगा होगा सिर्फ, ठीक है, मतलब डैश लगा होगा पंक्तियों में या आपकी कविता में। बाकी पंक्ति में जब डैश लगा उसके आगे आपके पास ना सा होगा, ना सी होगा, ना से होगा लिखा हुआ, तो आपका वो रूपक है। उपमा में आपके पास सा सी से होगा, वो भी योजक चिन्ह के साथ। तो यहाँ पे जैसे कि आपके पास रूपक अलंकार का एक उदाहरण हमने लिया, जैसे कि राम कृपा भव डैश निशा सिरानी। तो यहाँ देखो जब आपके पास योजक चिन्ह लगा है, या आप इसको जो भी बोल दो, डैश बोल दो या योजक चिन्ह बोल दो, तो इसके बाद देखो सा सी से ना लगाओ, बस आपने यही देखना है। अगर आपके पास वाक्य में योजक चिन्ह लगा हुआ है तो समझ लो आपका रूपक है। अगर आपके पास लगा होगा योजक चिन्ह साथ में सा से सी, तो आपका उपमा है। इसको ध्यान में रखना आपने, क्योंकि आपकी बहुत हेल्प करेगा आपके टेट में, क्योंकि लॉजिक बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, वरना ऐसे ही आपको याद नहीं रहने वाले हैं। नेक्स्ट जो अलंकार है आपका, ये आपका उत्प्रेक्षा अलंकार। तो यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके पास उत्प्रेक्षा अलंकार से, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, अगर आपके पास वाक्य में लिखा होगा मनु हो गया, मानो, मनु हो गया, ज्यूं हो गया, जाने हो गया, इस तरीके के अगर आपके पास कोई भी वाक्य में दिख जाए तो मान लो आपका उत्प्रेक्षा अलंकार के अंदर आता है। जैसे कि यहाँ पे है नेत्र मानो कमल है, तो जो मानो है इससे आपको पता चल रहा है कि आपका कौन से वाला अलंकार है। तो इस तरीके के आपने लॉजिक्स याद रखने हैं। नेक्स्ट जो बात कर रहे हैं हम अलंकार की, तो ये हमारे पास अतिशयोक्त अलंकार। तो यहाँ पे देखो अति से ही पता चल रहा है जहाँ पे आपके पास बढ़ा चढ़ाकर कोई बात बताई गई होगी। इसमें क्या होगा ना, आपके पास जो वाक्य दे रखा होगा उसमें क्या है, बढ़ा चढ़ाकर बात कही होगी, तो आपके वो इस वाक्य में इस अलंकार के अंदर आते हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पे अति से आपने याद रखना, जहाँ पे अति आ गया मतलब यहाँ पे वाक्य में क्या होगा, बढ़ा चढ़ाकर आपसे बात कही होगी, तो इस बात को आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट जो अलंकार है वो है आपके पास अनुप्रास अलंकार। ये कुछ ऐसे अलंकार है ना जहाँ पे आपके पास क्वेश्चन बहुत ही डिटेल में या मतलब बोले कि बहुत बार पूछे जाते हैं। तो अनुप्रास अलंकार होते हैं जहाँ पे वर्ण बार बार आए। इसमें आपके पास वर्ण बार बार आते हैं, जैसे कि मधुर मधुर मुस्कान मनोहर, इस तरीके के जो वाक्य आएंगे, वर्ण बोले तो ता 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 आ गया, ता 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 ते ते ते, इस तरीके के अगर आपके पास वर्ण बार बार रिपीट हो रहे हो गए तो आपका वो आपका आएगा अनुप्रास अलंकार के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो यमक अलंकार। यमक अलंकार में क्या होता है, आपके पास जोड़ा आकर अलग अर्थ प्रकट करता है, ठीक है।
एक ही शब्द आपके पास बहुत बार आएंगे पर जो उनके अर्थ हो गए वो अलग हो गए। ज़्यादातर आपसे ये वाला पूछा जाता है, कनक कनक होगा, हल हल होगा, इस तरीके के दो हो गए, साथ में उनमें योजक चिन्ह लगा होगा और दो मतलब आपके पास दे रखे होंगे शब्द, तो समझ जाना वो आपके यमक अलंकार है। यही कुछ अलंकार है जहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। और एक और अल-, अलंकार आपके पास जिसके श्लेष, उसमें क्या होता है, एक शब्द के अनेक अर्थ होते हैं। इस चीज़ को याद रखना, जहाँ पे आपके पास एक शब्द होगा पर उसके अनेक अर्थ होते हैं तो वो आपके श्लेष अलंकार के अंदर आते हैं। यही आपसे अलंकार से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अलंकार वाला टॉपिक भी हमारा ख़त्म हो गया है।